फ्रेंड्स, मैं Nutan, new era mom, Nutan के अनुभव चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं आज बना रही हूँ आटे की लड्डू, जो गर्मी में खा के भरपूर इनर्जी मिलेगी। लड्डू बनाने के लिए लिए हैं हमने 1 कप आटा, आधा कप सूजी, 4 स्पून कोकोनट पाउडर, ये 1 चम्मच सौंफ है, ये इलायची है, चिरौंजी है, बादाम है, काजू है। चिरौंजी, बादाम, काजू को हम घी में फ्राई कर लेंगे। इलायची और सौंफ का हम मिक्सी में पीस के पाउडर बना लेंगे। 1 कप हमने आटे डाला, आधा कप सूजी में हम डालेंगे इससे 4 स्पून घी, देसी घी डाल रहे हैं। घी को हम इसमें मिक्स करेंगे अच्छे से। डालेंगे ये 250 ग्राम धागे वाली मिश्री। धागे वाली मिश्री बहुत ठंडक पहुंचाती है। इसको हम मिक्सी में पीस के पाउडर बना लेंगे। आटे में घी मिक्स हो गया है, बंधने लगा है। ठंडा दूध है, दूध से हम आटे को लगाएंगे। मलाई सहित दूध को डाल दिए हैं। रोटी के आटे की तरह ये आटा मेरा लग गया है। अब इसका बनाएंगे हम मुठिया। दोनों हाथों से लोई ले करके और छोटा छोटा मुठिया हम बना लेंगे। ये देखिए मेरी सारी मुठिया बन गई है। अब इसको हम तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल गरम है, अब इसमें हम एक एक मुठिया डाल देंगे। सारी मुठिया इसमें डल गई है। अब इसको हम अच्छे से उलट पुलट के ब्राउन करके निकाल लेंगे। आँच को हम मीडियम पर रखेंगे और सबको हम उलट पलट लेंगे अच्छे से। ये देखिए ये अच्छे से ब्राउन भी हो गई है और फट भी गई है। इसका मतलब कि ये हो गया। हम एकदम से मीडियम आंच पर इसको हम तले हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे। ये देखिए सारे फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम ठंडा होने देंगे। ये फट फट गए हैं, देखिए कहीं फट गया है, इसका मतलब कि अच्छे से हो गया है। तो अच्छे से तोड़ के और इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। छोटा छोटा टुकड़ा कर दिए हैं ठंडा करके। अब हम इसको पीस लेंगे मिक्सी। ये हमने पीस लिए हैं। पीसने के बाद ये बिल्कुल सूजी जैसा हो गया है। डालेंगे ये सौंफ और इलायची का पाउडर, हम डालेंगे ये कोकोनट पाउडर।
डाले हैं चिरौंजी, काजू, बादाम को देसी घी में फ्राई करके।
इसमें हम डालेंगे ये गुलाब की पंखुड़ी मैं सुखा के रखी रहती हूँ खीर वगैरह हलवा वगैरह में डालने के लिए। गुलाब की पंखुड़ी भी काफ़ी ठंडी होती है, इसमें गुलाब की पंखुड़ी डाल देंगे। डालेंगे पीसी हुई मिश्री।
250 ग्राम हमने पीसे हैं, उसके पाउडर 1 कप हो गया था। इसको हम मिक्स किए हैं। ये लड्डू बांधने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, इसमें हम और घी ऐड करेंगे। आप और घी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें दूध डाल सकते हैं। ये देखिए, इसमें हमने थोड़ा सा घी और डाल के ऐड कर दिए। ये अच्छे से लड्डू बन रहा है। देखिए अच्छे से बंध गए हैं। हम इसी तरह से पूरे लड्डू बना लेंगे।
सर्व किया है। आप लोग बना के खा के कमेंट में बताइए कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। आप लोग अपना प्यार देते रहिए, मैं अपनी अनुभव आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी।